हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में खास कर बच्चों की फेवरेट ओरियो मिल्क शेक बनाना सीखेंगे इसके लिए सबसे पहले एक मिक्सर में 8-10 ओरियो बिस्किट्स को क्रीम निकाल के लें अगर आप चाहें तो इसका क्रीम भी आट कर सकते हैं दो टेबल स्पून चीनी, एक टेबल स्पून चॉकलेट सिरप दो छोटी स्कूप चॉकलेट आइस क्रीम, ये मिल्क शेक को क्रीमी टेक्चर देगा अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं एक कप थंडा दूद आट करें, इसके लिए पहले दूद को बोईल कर लें और एक से दो घंडों तक रेफ्रिजरेट करें तीन से चार आइस क्यूप को आट करें और इन सब को अच्छे से ब्लेंड करें अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब कोई भी सर्विंग ग्लास लें और इसे चोकलेट सिरफ के साथ इस तरह अच्छे से डेकोरेट करें अब इस सर्विंग ग्लास में मिल्क शेक को आड़ करें और इसे चौकलेट सिरप या फिर ओरियो बिस्किट्स के क्रम्स के साथ गार्निश करके थंड़ा थंड़ा सर्फ करें तो फ्रेंज आप इस ओरियो मिल्क शेक को जरूर ट्राइ करें और मुझे कॉमेंट्स में भी बताए कि आपको यह कैसा लगा और हाँ वीडियो को लाइक शेर और चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलना